नमस्कार, India News के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। आपके साथ मैं हूं वंदना सिरोही। बात करेंगे पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान की, जो आर्थिक तंगी से इस वक्त इस तरह गुजर रहा है कि आप अंदाज़ा लगाइए, 1600 पदों पर पुलिस की भर्ती हुई और आवेदन करने के लिए लाखों की संख्या में लोग इकट्ठा हो गए। जो युवा कैंडिडेट्स थे वो इस्लामाबाद स्टेडियम में पहुंचे और पूरी तरह से स्टेडियम फुल हो गया। आप इसी से अंदाज़ा लगाइए, 1600 पदों की भर्ती के लिए जब लाखों युवा पहुंचने लगे तो किस तरह से आर्थिक तंगी से पूरा देश बेरोजगारी से जूझ रहा है। आर्थिक तंगी की अगर बात करें तो हम देख रहे हैं कि जो एलपीजी गैस है वो भी लोग प्लास्टिक में भरकर लेकर जा रहे हैं और ये प्लास्टिक में भरने का मकसद ये है कि उसमें कम गैस वो लोग ले जाते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा महंगी इस वक्त एलपीजी हो हो चुकी है। पाकिस्तान में जो बेसिक चीज़ें हैं वो भी लोगों को नहीं मिल पा रही हैं। आर्थिक तंगी से ये देश इस तरह जूझ रहा है, उसके बाद भी वो पड़ोसी देशों को, खासतौर से भारत को भी उसने कई बार धमकी दी है कि हम अगर भारत की ओर से कोई भी स्टेप लिया जाता है तो हम उसका मुंहतोड़ जवाब देंगे। हमने परमाणु इसलिए नहीं रखे हुए हैं कि उनको बचा कर रखेंगे, बल्कि उसका इस्तेमाल भी समय आने पर कर लिया जाएगा। ऐसा देश जब धमकियां देता है तब इस बात का अंदाज़ा भी उसको होना चाहिए कि आतंकवाद को वो पनाह दे रहा है और आतंकवाद उस देश में पनप रहा है। टीटीपी की ओर से हमले तेज़ कर दिए गए हैं और अभी आत्मघाती हमले टीटीपी की ओर से किए जा रहे हैं और ये कहा जा रहा है कि हम पाकिस्तान को आज़ाद करा कर रहेंगे। जो शहबाज शरीफ की सरकार है उसको भी खुली धमकी टीटीपी के आतंकियों की ओर से दी जा रही है और लगातार जो इस वक्त हालात मुल्क में बने हुए हैं उसको लेकर चिंता भी वहाँ के लोग कर रहे हैं। तरह तरह के ट्वीट्स भी लोगों की ओर से किए जा रहे हैं। लेकिन पाकिस्तान जैसा मुल्क जो आतंकवाद को पनाह देता है वो अपनी आर्थिक स्थिति पर फोकस नहीं कर रहा है, क्योंकि दुनिया भर की ओर से जो तमाम देशों की ओर से भी रिएक्शन आ रहे हैं उसमें भी पाकिस्तान को ये सलाह दी जा रही है कि आप अपने मुल्क पर फोकस कीजिए, क्योंकि इकोनॉमिक क्राइसिस जैसे श्रीलंका में हमने देखा था, कुछ वैसे ही हालात यहाँ पर भी बन सकते हैं। इमरान खान तो सीधा सीधा लगातार आरोप लगाते हैं शहबाज शरीफ की सरकार पर कि उनकी नीतियाँ ठीक नहीं हैं और उनकी वजह से ही पाकिस्तान के ऐसे हालात हो रहे हैं। लेकिन अब शहबाज शरीफ की ओर से किस तरह के स्टेप्स लिए जाएंगे और जो आर्थिक हालात हैं, साथ ही साथ जो आतंकवादियों की ओर से हमला किया जा रहा है उस पर क्या रिएक्शन होगा, सरकार की क्या ठोस नीति होगी और दुनिया भर को आंखें दिखाने से बेहतर है कि वो अपनी नीतियों में सुधार करें। क्या पाकिस्तान की ओर से अब किया जाएगा इन हालातों को सुधारने के लिए, क्योंकि आम जनता बेहाल हो चुकी है, लगातार हाहाकार मचा हुआ है। जो बेसिक खाने पीने की चीज़ें हैं उसमें भी लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। कई ऐसे मुल्क हैं जो इस वक्त आर्थिक तंगी से गुजर रहे हैं और कई ऐसे मुल्क हैं जो खुद को डेवलप कर रहे हैं। भारत जैसे देश से भी सीखना चाहिए पाकिस्तान को। तो अब किस तरह से पॉलिटिकल जो सिचुएशन वहाँ पर बनी हुई है उसमें भी खलबली है, वो भी बहुत ज़्यादा हालात ठीक नहीं है। तरह तरह के इल्ज़ाम लगातार इमरान खान मौजूदा सरकार पर लगाते रहते हैं। यहाँ तक कि इमरान खान पर जब हमला हुआ तब भी उन्होंने आरोप लगाया कि शहबाज शरीफ की ओर से ही उनके ऊपर हमला कराया गया। ये और बात है कि अभी उसकी जांच चल रही है, पूरी तरह से ये साफ नहीं हुआ है मैटर, लेकिन जो हालात इस वक्त पाकिस्तान में बने हुए हैं उस पर सरकार को ज़रूर संजीदा होना चाहिए और अपने मुल्क के लोगों के लिए कुछ ना कुछ ऐसा करना चाहिए ताकि उनकी आर्थिक स्थिति मजबूत हो और बजाय आतंकवाद पर फोकस करने के विकास पर पाकिस्तान को फोकस करना चाहिए।